मैंपूरी जनपत के थाना बेवश शेत्र में एक युवा को धारदार हतियार से प्रहार कर जान से मारने की कोशिश की आपको बता दी थाना बेवश शेत्र के ग्राम मानपूर हरी निवासी रजाक अली और रक्षपाल शाकिया निवासी ग्राम पत्या के बीच खेत की नाब तोल को लेकर कहा सुनी हो गई जिसको लेकर एक दिन पूर्व लेकपाल द्वारा खेत की पैमाईश भी करा दी गई थी वह समय भी दोनों के बेच बिवाद हो गया था देरवात्री मानपूर हारी निवासी रजाक अली रात 11 बजे के समय राजपाल आपस में बात कर रहे थी उसे समय मौकी का फैदा उठाती हुए रजाक ने मीट को कातने वाले धरदार गरसे से रक्षपाल सिंग शाकी की उपर प्रहार कर जांस निमारने की कोशिश की और गायल को मरनासन स्थिती में कर दिया घर से फरार निकली चीख ने चिलाने पर आसपास के लोग जमा हो गए और तुरंत घटना की सूचना थाना पूलिस को दी गर्टना की सूचना पर पहुंची पूलिस ने घाल रक्षपाल को सीसी बेवर भेजा जहां से उसकी गंभीर स्थिती को देखती हुए चिकत्सकों ने घाल को जिलास पताल के लिए रेफर कर दिया और पूलिस ने घाल के परवार की तरफ से दी गई तहरीर के आधार पर मामले की जांच परताल शुरू कर दी लेकिन अभी तक घाल के स्थिती गंभीर बनी हुई है तो रज्जाक जाकर उनके साथ मार्पिट किया है उनको गंभी चोटे आई है इसमें ततकाल हत्या के प्रयास का मुकर्णमा दर्श किया लिया है और अच्पाटी कर अब शारी इसमें रज्जाक जो अभीक्त है उसकी घालास परतिके जर आपका होगा हुआ है उसमें एक पूरा प्रादिक इतियास नहीं है इनका आपस में खेत है जिसके लिए के नापो को गरह होगी थी उसकी का दिन में विवागता और आप में रज्जाक ने इस तरह से उनके उपर हमना किया है